अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ और प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। आज हम इस वीडियो में छोटे बच्चों की आँख, नाक, कान और जीभ, मुंह को किस तरह क्लीन करेंगे उस टॉपिक पे बात करेंगे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक करना भी मत भूलिए। बहुत छोटे बच्चे हैं या थोड़े बड़े बच्चे हो गए हैं, अगर छोटे बच्चे जीरो से छह महीने के बच्चे हैं तो हमें क्या करना रहेगा, आंखों को कैसे साफ करेंगे, नाक को कैसे साफ करेंगे, कान को कैसे क्लीन करेंगे और मुंह को कैसे साफ करेंगे। सबसे पहले हम आंखों की बात करते हैं। आंखों को क्या करना होता है, जब बच्चे उठते हैं सो के तो हमें गीले कपड़े से थोड़ा गुनगुना पानी लेना है और गीला कपड़ा करना है और फिर या फिर कॉटन ले लेना है। कॉटन बॉल आजकल मार्केट में मिलती है, तो वो लेकर आपको इस जगह से इस जगह तक पूरे को क्लीन करना है। इसी तरह से हमें दूसरी तरफ भी बच्चे के इस तरह ही करना है। तो आप देखोगे कि उसका फेस, उसकी आंखें क्लीन हो चुकी है। तो इस तरह बच्चे के आप आंखों को क्लीन करेंगे, उनमें कोई गंदगी नहीं आने देंगे, तो बच्चों की आंखें स्टिकी भी नहीं होएगी। दूसरी बात है हमारी, वो है कान। दूसरा टॉपिक कान पे। अब छोटे बच्चे हैं तो कभी भी आप ईयरबड का यूज मत करिए, क्योंकि वो बिल्कुल सही नहीं होता है। छोटे बच्चे रहते हैं तो उनके कान में कहीं अंदर कहीं लग जाए, हमें पता नहीं चलता है, तो वो हमको नहीं करना है। हमें क्या करना है, वैसे ही एक कपड़े को गीला करना है और फिर बाहर के पूरे एरिया को अच्छे से उंगली लगा के इस तरह से क्लीन कर लेना है। और फिर अगर आपको देखना है कि अंदर ज्यादा वैक्स इकट्ठी हो गई है तो आप फिर डॉक्टर को दिखा सकते हो, लेकिन अगर ज्यादा नहीं है तो आप बाहर से पूरे को क्लीन कर लीजिए ताकि उसका कान बिल्कुल साफ हो जाए। और जब आप बच्चे को नहलाते हैं तो जब आप उसके सोप लगाते हैं, उस सोप की उंगली जो होती है वो इस तरह से कान में घुमा दीजिए तो उसका कान बिल्कुल साफ रहेगा। तो ये दूसरा टॉपिक हो गया। तीसरा टॉपिक है कि उसका नाक कैसे क्लीन करें। तो नाक को भी सेम हमें यही प्रक्रिया अपनानी है। उसके लिए हमें क्या करना होगा, ऐसे गीला कपड़ा लेना है और नाक को साफ करना है। अगर बच्चे को सर्दी जुकाम है तो हम नाक को कैसे साफ करेंगे, तो हम नाक के अंदर ड्रॉप डाल सकते हैं जिससे कि बच्चे को आराम मिलेगा और फिर अच्छे से क्लीन कर सकते हैं।
इसी तरह से हम अब मुंह को कैसे क्लीन करेंगे। जीभ, आपने देखा होगा बच्चों के, कई बच्चों के जीभ पर पूरा वाइट वाइट लग जाता है। अधिकतर फॉर्मूला मिल्क जो बच्चे पीते हैं उनके जीभ पर इस तरह रहता है। तो हमें क्या करना रहता है उन बच्चों के लिए, एक कपड़ा लेना है ऐसे और उसको गीला करना है और फिर जीभ पर से ऐसे अंदर से पूरा बाहर निकालना है। लेकिन अगर हम उसे ज्यादा रगड़ देंगे तो उसमें ब्लीडिंग भी हो सकती है। तो हमको ये बात ध्यान रखनी है, हमें ऐसा कुछ नहीं करना है, क्योंकि बच्चों की आंख, नाक, कान, मुंह सब कुछ सॉफ्ट होते हैं और हमें ऐसी छेड़खानी नहीं करनी है कि बच्चों को चोट लग जाए। इसीलिए अगर आपको लगे कि कुछ ज्यादा गंदा है, आपके बच्चे की जीबान ज्यादा खराब है या आपके बच्चे के अंदर कान के अंदर ज्यादा वैक्स है, तो आप प्लीज और प्लीज डॉक्टर से कंसल्ट करिए, क्योंकि डॉक्टर ही है जो उसका इलाज कर सकेंगे, अच्छे से अच्छी सी एडवाइस दे सकेंगे। ये तो कुछ होम रेमेडीज होती है जो हम घर पे कर सकते हैं, लेकिन अगर हमको लगता है कि बच्चे के साथ ये सही नहीं है तो वो हमको नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो हिट चैनल, लाइक चैनल को जरूर हिट करिए। Thank you.